Welcome back दोस्तों, आप देख रहे हैं टीचर्स STUDENT HELPER। दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने लिया है माध्यमिक शिक्षा मंडल के द्वारा होने वाली कक्षा 9वीं की वार्षिक परीक्षा 2020-21 के सेट नंबर एम 2701E का प्रश्न पत्र का हल, जो कि हमने कक्षा 9वीं का हिंदी विषय का लिया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
शुरू करते हैं प्रश्न क्रमांक एक। प्रश्न क्रमांक एक में आप देख पा रहे होंगे अभी प्रश्न क्रमांक एक में सही विकल्प चुनकर लिखिए में पहला प्रश्न दिया गया है, रेणु के पैदल आने पर पिता खालिस्तान रोते थे, या बताया गया है दूसरे नंबर खुश होते थे, या गुस्सा होते थे, या कुर्ते भुनते थे। तो इसका उत्तर आ जाएगा, हमने पहले टिक करके रखा है, कुर्ते भुनते थे। आता है प्रश्न क्रमांक दो, वर्णों के सार्थक योग को कहते हैं। तो इसका उत्तर आ जाएगा शब्द कहते हैं। वर्णों का जो योग रहता है उसको सार्थक जो योग रहता है उसे शब्द, उससे शब्द बनता है तो उसे शब्द आ जाएगा इसका उत्तर। फिर आता है प्रश्न क्रमांक, रस के अंग होते हैं। तो आप देखेंगे रस के अंग कितने अंग होते हैं, एक, दो, तीन या चार। तो रस के, रस के चार अंग होते हैं। फिर आता प्रश्न क्रमांक, कबीरदास जी की प्रमुख रचना है। तो देखेंगे क्या है, कबीरदास जी की चार ऑब्जेक्टिव दिए गए हैं जिसमें प्रमुख रचना है बीजक। इस प्रकार से दोस्तों चार कंप्लीट होता है। फिर आता है कुची कुची शब्द का अर्थ है। तो कुची कुची शब्द का अर्थ है नमस्ते, जय हो, दया दया और भीख। तो इसका उत्तर हो जाएगा दया और दया, अर्थात दया करना। फिर आता है प्रश्न क्रमांक दो। प्रश्न क्रमांक दो में बताया गया दोस्तों रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए हम देखेंगे, सबसे पहला बताया गया है पंचवटी। पंचवटी खालिस्तान काव्य है। तो पंचवटी क्या है, खंड काव्य है। फिर आता प्रश्न क्रमांक दो, मेरे नाना पक्के खालिस्तान माने जाते थे। मेरे नाना पक्के साहब माने जाते थे। फिर आता है तीसरा नंबर, जो अधिक बोलता हो उसे बाचाल कहते हैं। तो इसका उत्तर जाएगा बाचाल। फिर आता है चौथा नंबर, मदरसा खालिस्तान शब्द है। मदरसा अरबी शब्द है। फिर आता है पक्षी वैज्ञानिक खालिस्तान थे। तो पक्षी वैज्ञानिक जो थे वो सलीम अली जी थे। फिर आता है इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक दो कंप्लीट होता है अपना। इसके बाद फिर हम अगले प्रश्न पे चलते हैं, प्रश्न क्रमांक तीन। फिर आता है प्रश्न क्रमांक तीन। प्रश्न क्रमांक तीन में सत्य और असत्य दिया गया है, जिसमें सबसे पहला बताया गया है नानी के मन में देश की आजादी के प्रति जुनून था। तो इसका उत्तर हो जाएगा सत्य। फिर आता दूसरा नंबर, किरण शब्द का पर्यायवाची रश्मि है। तो इसका भी उत्तर हो जाएगा सत्य। फिर आता तीसरा नंबर, महाकाव्य में एक ही छंद का प्रयोग किया जाता है। तो यह गलत है, असत्य है, एक ही छंद का प्रयोग नहीं किया जाता। फिर आता है ललद्यक, ललद्यक कश्मीरी कवित्री थी। तो यह सत्य है। फिर आता है लल्हासा की यात्रा बहुत सुगम थी। तो इस, यह आ जाएगा असत्य। लल्हासा की जो यात्रा थी वह बहुत कठिनदायक थी। फिर आता है प्रश्न क्रमांक चार, सही जोड़ी बनाइए में बताया गया है रीढ़ की हड्डी। यहाँ पे देखेंगे दोस्तों रीढ़ की हड्डी में बताया गया है सभी प्रकार के, मैं आपको सही जोड़ी दिखा दे रहा हूँ। यहाँ पे देखेंगे रीढ़ की हड्डी क्या है, एक एकांकी है। फिर दांत खट्टे करना का मतलब होता है परास्त करना। फिर काव्य की शोभा बढ़ाने वाले जो तत्व हैं उन्हें कहा जाता है अलंकार। फिर दावानल क्या है? जंगल की आग को कहते हैं, और जो डांडा है वह ऊंची जमीन को कहा जाता है। तो इस प्रकार से हम इसको हल कर लेंगे। फिर आता है प्रश्न क्रमांक पांच, एक शब्द में उत्तर दीजिए। तो लेखिका के नाना पढ़ाई करने कहाँ गए थे? तो इसका उत्तर जाएगा लेखिका के नाना पढ़ाई करने, लेखिका के नाना जो थे वो पढ़ाई करने के लिए कहाँ गए थे? आप देख के बताएंगे। लेखिका के जो नाना थे वह पढ़ाई करने के लिए विलायत गए थे। फिर आता है दूसरा नंबर, गगन का पर्यायवाची लिखिए। तो गगन का पर्यायवाची इसका उत्तर आ जाएगा आकाश। फिर आता है तीसरा नंबर, तीसरा नंबर आता है तुलसीदास जी के प्रसिद्ध महाकाव्य का नाम लिखिए। तो तुलसीदास जी के प्रसिद्ध महाकाव्य का नाम क्या है? रामचरितमानस है। फिर आता है चौथा नंबर, रसखान का मूल नाम क्या था? तो रसखान का जो मूल नाम था वह सैयद इब्राहिम नाम था। फिर आता है पांचवा नंबर, हिंदी का उपन्यास सम्राट किसे कहा जाता है? तो हिंदी का जो उपन्यास सम्राट है वो सम्राट कहा जाता है प्रेमचंद जी को। इस प्रकार से दोस्तों प्रश्न क्रमांक पांच कंप्लीट होता है। अब हम आते हैं प्रश्न क्रमांक छह में।
तो हमने लिया प्रश्न क्रमांक छः, पेड़ पौधे हमारे लिए किस प्रकार फायदेमंद है। छठवें का अथवे का उत्तर हमने लिया है, तो आप देखकर इसका उत्तर लिख लेंगे। फिर आता है प्रश्न क्रमांक सात। तो हमने प्रश्न क्रमांक सात में भी अथवे का उत्तर लिया है, किन्हीं दो के पर्यायवाची शब्द लिखिए, तो जिसमें हमने लिया है पर्वत और तन का, तो इसका उत्तर आप लिख लेंगे। दोनों का पर्यायवाची शब्द आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। फिर आता है प्रश्न क्रमांक आठ। प्रश्न क्रमांक आठ में बताया गया है, प्रश्न क्रमांक आठ में हमने लिया है छंद किसे कहते हैं, इस प्रश्न का उत्तर, तो इसका उत्तर हो जाएगा, आप स्क्रीन पे देख पा देख पा रहे हैं और लिख लेंगे आप इसमें से देखकर। इसके बाद फिर आता है प्रश्न क्रमांक नौ। प्रश्न क्रमांक नौ में हमने लिया है वीर गाथा काल को आदिकाल क्यों कहते हैं, इसका उत्तर, तो इसका उत्तर आप देख के लिख लेंगे, वीर गाथा काल को आदिकाल क्यों कहते हैं। फिर आता है प्रश्न क्रमांक दस, तो हमने प्रश्न क्रमांक दस में लिया है, प्रश्न क्रमांक दस के अनुसार इस संसार में सच्चा संत कौन कहलाता है, तो हमने इसका उत्तर लिखा है, आप स्क्रीन पे देखेंगे, इस कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद फिर आप अगला प्रश्न देखेंगे। प्रश्न क्रमांक ग्यारह में दिया गया है मानसरोवर से कवि का क्या आशय है, तो इसका आप उत्तर लिख लेंगे देखकर। फिर आता प्रश्न क्रमांक बारह। प्रश्न क्रमांक बारह में बताया गया है अनुप्रास अलंकार की परिभाषा बताई गई है। उसके बाद फिर आता प्रश्न क्रमांक तेरह। तेरह के बाद फिर आता है चौदह और तेरह नंबर में बताया गया प्रश्न क्रमांक तेरह में ईश्वर को कहाँ कहाँ ढूंढता है। उसके बाद फिर आता है प्रश्न क्रमांक चौदह। प्रश्न क्रमांक चौदह में कवि को कोयल से ईर्ष्या क्यों हो रही है, तो इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक चौदह कंप्लीट होता है। इसके बाद फिर आता है प्रश्न क्रमांक पंद्रह। प्रश्न क्रमांक पंद्रह आता है जीवन की उमंग से बच्चे वंचित क्यों हैं, तो इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक पंद्रह का उत्तर लिख लेंगे। फिर आता है प्रश्न क्रमांक सोलह। प्रश्न क्रमांक सोलह में बताया गया है कवि ने कैदी और कोकिला कविता में किस प्रकार का प्रकाश डाला है, तो इसका उत्तर हो जाएगा, आप देख लेंगे स्क्रीन पर।
इसके बाद फिर आता है प्रश्न क्रमांक सत्रह। प्रश्न क्रमांक सत्रह बताया गया है अंतरिक्ष यात्री उड़ान, इन सभी का प्रयोग करके हमें एक वाक्य बनाना है। फिर आता है प्रश्न क्रमांक अठारह। प्रश्न क्रमांक अठारह में बताया गया है एक कहानी का निर्माण करने के लिए बताया गया है, जिसमें पृथ्वी की तरह मंगल भी एक स्थलीय धरातल वाला ग्रह है। हमने इस प्रकार से एक कहानी बनाई हुई है। फिर आता है प्रश्न क्रमांक उन्नीस, महाकाव्य और खंड काव्य में उत्तर लिखना है। तो महाकाव्य और खंड काव्य में हमें कितने अंतर लिखना है? तीन अंतर लिखना है कम से कम। तो इस प्रकार से आप दो अंतर देख लेंगे और एक अंतर आप अपने विचार से लिखेंगे। फिर आता है प्रश्न क्रमांक इक्कीस। प्रश्न क्रमांक इक्कीस में बताया गया है निम्नलिखित गद्यांश की व्याख्या संदर्भ सहित करना है। तो जिसमें हमने अथवे का उत्तर लिया, जिसमें हमने प्रसंग लिखा है, व्याख्या लिखी है और इसके बाद फिर इसका अर्थ भी लिखा है। जिस प्रकार से आप इसको देख लेंगे और इसमें हमने विशेष भी लिख दिया है, जिससे आप इसका आंसर पूरा कंप्लीट कर सकें। उसके बाद फिर आता है प्रश्न क्रमांक बाईस। तो इस प्रकार से आप देख कर लिख लेंगे। कहानी और उपन्यास में हमने अंतर लिखा हुआ है प्रश्न क्रमांक बाईस में, जो कि कहानी और उपन्यास में अंतर आया है। फिर हम प्रश्न क्रमांक तेईस में, प्रश्न क्रमांक तेईस में माखनलाल चतुर्वेदी और श्री कबीरदास जी का साहित्यिक परिचय लिखने के लिए आए। तो हमने लिखा है माखनलाल चतुर्वेदी जी का परिचय हमने दिखाया है आपको। तो माखनलाल चतुर्वेदी जी का परिचय में हमने लिए हैं सबसे पहले रचनाएं, भाव पक्ष, कला पक्ष और साहित्य में स्थान लिया है। इसके बाद फिर आता है प्रश्न क्रमांक चौबीस, आप पूरा देख कर लिख लेंगे। प्रश्न क्रमांक चौबीस में बताया गया है पद्यांश दिया गया है जिसमें हमें उसकी व्याख्या करना है, संदर्भ लिखना है और उसका पूरा उत्तर लिखना है। तो मैं आपको स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ, आप उसका उत्तर देखकर लिख लेंगे। इसके बाद फिर आता है प्रश्न क्रमांक पच्चीस का अथवा का हल हमने लिया है। सगुण भक्ति धारा की प्रमुख धाराएं लिखी एवं उन कवियों के नाम लिखी। तो सगुण भक्ति धारा की हमने प्रमुख धारा लिखी है और उसके प्रमुख कवि के नाम देखेंगे आप, स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है अभी। इस प्रकार से प्रश्न क्रमांक पच्चीस कंप्लीट होता है।
इसके बाद फिर दोस्तों प्रश्न क्रमांक 26 में आता है गद्यांश, तो आप गद्यांश के प्रश्नों के उत्तर आप देखकर लिख लेंगे। उसके बाद फिर हम आगे देखते हैं।
फिर आता है प्रश्न क्रमांक सत्ताईस, जिसमें आपको एप्लीकेशन लिखने के लिए दी गई है और अथवा में दिया गया है अपने मित्र को जन्मदिन की बधाई देना है, उसके लिए एक लेटर लिखने के लिए दिया गया है, तो आप इसे देखकर लिख लेंगे। फिर आता है प्रश्न क्रमांक अट्ठाईस, जिसमें आपको किसी भी एक विषय पर निबंध लिखना है, तो आप इसे लिख लेंगे। विद्यार्थी जीवन, समाचार पत्रों का महत्व, राष्ट्रीय पर्व एवं विज्ञान के चमत्कार। तो दोस्तों
दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और एक कमेंट करें कि आप किस प्लेस से वीडियो को देख रहे हैं। धन्यवाद। आज के लिए इतना ही। जय हिंद।